हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Reema, welcome to my channel. आज हम देखिए इस तरीके का बहुत ही प्यारा सा Fabric latkan बनाना सीखेंगे। इसको बनाने का मैंने देखिए इस वीडियो में बहुत ही आसान तरीका बताया है, तो अगर आप सीखना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो देख सकते हैं इसको बनाने के लिए मैंने देखिए चौकोर फैब्रिक कटिंग किया है, जिसकी लंबाई और चौड़ाई मैंने चार इंच लिया है। और डोरी बनाने के लिए देखिए मैंने तिरछी पट्टी कटिंग किया है। ये मैंने एक इंच चौड़ाई में लिया है। अगर ज़्यादा खिंचाव वाला फैब्रिक हो तो सवा इंच या फिर डेढ़ इंच लीजिएगा। अब देखिए इसको मैं यहाँ पे ज्वाइंट कर लेती हूँ। ये लंबाई में थोड़ा सा छोटा था तो देखिए इसको ऐसे तिरछे में ज्वाइंट करेंगे और फिर मार्जिन जो है इसको देखिए ऐसे फैलाते हुए दोनों साइड में कर देंगे ताकि एक जगह पे डोरी मोटा ना हो। और फिर देखिए इसको ऐसे डबल करेंगे, सीधे साइड अंदर की तरफ करते हुए इस प्रकार देखिए इसके ऊपर सिलाई करेंगे। लगभग एक पॉइंट फोल्डेड साइड से छोड़ते हुए देख सकते हैं ऐसे पूरे में सिलाई लगा लेंगे। देखिए ये जो सिलाई है बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, नहीं तो डोरी कहीं पे मोटा और पतला हो जाता है। और सिलने के बाद देखिए इसको सीधा कर लेंगे। तो ये मैं सुई की मदद से देखिए इसको सीधा कर लेती हूँ। डोरी बनाने पे मैंने देखिए डिटेल वीडियो अलग से अपलोड किया है, अगर आप चाहें तो देख सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। देख सकते हैं डोरी तैयार हो गया। अब देखिए हम फ्लावर बना लेंगे। तो उसको बनाने के लिए देखिए मैंने डबल में फैब्रिक लिया है। इसमें से आप एक साइड में लाइनिंग भी यूज कर सकते हैं। ये मैं सूट के लिए बना रही हूँ, तो यहाँ पे देखिए मैंने लाइनिंग नहीं लिया है क्योंकि ये सूट का है। अगर blouse का हो तो आप एक साइड में लाइनिंग यूज कीजिएगा। सिलने के बाद देखिए ऐसे कॉर्नर कट करेंगे ताकि सीधा करने के बाद मोटा ना हो। और फिर उल्टे साइड की तरफ देखिए ऐसे कट लगा लेंगे, यानी कि लगभग एक इंच तक देखिए मैंने कट कर दिया है। यहीं से इसको सीधा करेंगे। देख सकते हैं अगर आपने लाइनिंग यूज किया है तो लाइनिंग के साइड में कट कीजिएगा। और फिर बारी बारी से देखिए इसके कॉर्नर को यहीं से ऊपर की तरफ लाते हुए सीधा कर लेंगे। तो ये मैंने देखिए छोटा वाला स्क्रू ड्राइवर लिया है, इसी की मदद से मैं इसको देखिए ऐसे सीधा कर लेती हूँ। इसी प्रकार देख सकते हैं चारों को मैंने सीधा कर लिया है। और फिर मैंने देखिए इसके ऊपर आयरन लगा लिया है ताकि ये अच्छे से बैठ जाए। अब देखिए इसके किनारे पर मैं ये लेस यूज करूँगी। आप चाहें तो बिना लेस के भी इसको बना सकते हैं। ये मैंने देखिए सूट से मैचिंग लेस लिया है। थोड़ा सा एक पॉइंट छोड़ते हुए इस लेस को मैं देखिए यहाँ पे अटैच कर लूँगी ऐसे। देख सकते हैं पूरा किनारे पे नहीं, यानी कि एक पॉइंट अंदर की तरफ ऐसे अटैच करेंगे तो ये ज़्यादा अच्छा लगेगा।
और यहाँ पे देख सकते हैं एक्स्ट्रा जो लेस है उसको कट करते हुए देखिए यहाँ पे अच्छे से पका कर देंगे ताकि ये ना खुले। इसी प्रकार देख सकते हैं ये मैंने सबके ऊपर लेस अटैच कर दिया है। अब देखिए फिर से इसको ऐसे चार फोल्ड करेंगे और यहाँ पे कॉर्नर पे देखिए एक छोटा सा कट लगा लेंगे। देख सकते हैं चारों पीस में मैंने सेंटर में कट लगा लिया है। अब देखिए यहीं से मैं इसके अंदर ये डोरी अटैच करूँगी। जो देखिए चौकोर फैब्रिक का जो सीधा साइड है उसको देखिए अंदर के साइड में करते हुए ऐसे सबको इसके अंदर अटैच कर लेंगे। अब देखिए एक पीस को यहाँ पे नीचे की तरफ लाते हुए फिक्स करेंगे तो कैसे सिलाई करना है देखिए ऐसे टोटल नाप लेंगे। तो टोटल लगभग डेढ़ इंच है तो इसका हाफ करेंगे, यानी कि सेंटर में एक निशान लगा लेंगे और यहाँ पे देखिए डोरी के पास तक ऐसे तिरछी सिलाई करेंगे और इसी प्रकार देखिए दूसरे साइड में भी ऐसे ही तिरछे में सिलाई लगा लेंगे। देख सकते हैं डोरी जो सेंटर में यहाँ पे अटैच है, देखिए डोरी के पास तक पहले ऐसे तिरछे में सिलाई करेंगे और फिर मशीन को ऐसे घुमाते हुए देख सकते हैं ये निशान के ऊपर ऐसे सिलाई लगा लेंगे। तो अच्छे से पका करते हुए देखिए धागा कट करेंगे। देख सकते हैं सिलाई करने के बाद ऐसे दूसरे साइड से इसको फिर से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे भी देखिए फिर से उसी प्रकार सिलाई लगाएंगे, यानी कि इसका सेंटर करते हुए देखिए एक निशान लगा लेंगे और यहाँ तक कॉर्नर के पास तक ऐसे तिरछी सिलाई करेंगे और फिर दूसरे साइड में भी उसी प्रकार देखिए ऐसे तिरछे में सिलाई लगा लेंगे। देख सकते हैं चारों साइड से सिलाई करने के बाद इसको ऐसे सीधा कर लेंगे तो इस प्रकार एक फ्लावर के जैसा देख सकते हैं ये बन जाएगा और ये बहुत ही प्यारा लगेगा, देख सकते हैं। अब देखिए दूसरा लेयर को लेंगे, यानी कि दूसरा जो चौकोर फैब्रिक है उसको फिर से नीचे की तरफ करेंगे और यहाँ से देख सकते हैं डेढ़ इंच दूरी पे इसको फिक्स करेंगे। तो निशान मैंने लगा लिया है, इसको देखिए निशान के पास लाएंगे और फिर से ये जो निशान है यानी कि यहाँ पे ये जितना है इसका हाफ करेंगे, देख सकते हैं दोनों साइड में, और ऐसे सिलाई लगा लेंगे। अगर हाथ से ना हो तो देखिए यहाँ पे स्केल भी आप यूज कर सकते हैं ऐसे निशान लगाने के लिए। देखिए यहाँ पे एक और बात समझ लीजिए, ये जो दूसरी सिलाई है फ्लावर के ऊपर, ये सिलाई लगाते समय आप ध्यान दीजिएगा। देखिए ऐसे सिलाई लगाते समय जब आप बैक साइड में सिलाई कर रहे हैं तो ये जो डोरी है इसको देखिए ऐसे खींचते हुए फ्रंट साइड में रखिएगा और जब फ्रंट साइड वाला ये सिलाई हो तो देखिए इसको ऐसे बैक साइड में कर देंगे ताकि डोरी के ऊपर सिलाई ना हो। देखिए डोरी के ऊपर सिलाई चल जाता है तो सीधा करने के बाद जो फ्लावर का शेप है अच्छे से नहीं बैठता है, तो इस बात का आप ध्यान दीजिएगा। अब देखिए इसको सीधा करेंगे तो इसका शेप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर आएगा।
देख सकते हैं किसी भी साइड से यहाँ पे डोरी नहीं दबा है तो शेप बिल्कुल परफेक्ट आएगा। अब देखिए तीसरे को भी उसी प्रकार यहाँ पे डेढ़ इंच की दूरी पे अच्छे से फिक्स कर देंगे और उसी प्रकार यहाँ पे भी सिलाई लगा लेंगे। देख सकते हैं और फिर इसको ऐसे सीधा करेंगे। तो ये तीन लेयर तैयार हो गया। अब देखिए चौथा लेयर को भी उसी प्रकार यहाँ पे डेढ़ इंच की दूरी पे ऐसे लाते हुए उसी प्रकार सिलाई कर लेंगे। तो ये मैं देखिए चार लेयर में बनाऊंगी, तो चारों को मैंने यहाँ पे अटैच कर दिया है। देख सकते हैं ये तीन लेयर में भी बना सकते हैं या फिर आप पांच लेयर में भी इसको तैयार कर सकते हैं लटकन को, जैसे आपको अच्छा लगे। इसी प्रकार देख सकते हैं मैंने दोनों लटकन बना करके तैयार कर लिया है, तो बहुत ही प्यारा लगेगा। तो इस प्रकार आप बनाइए और ट्राई कीजिए। और वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखिए अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा इस वीडियो को।
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।